दोस्तों, एक रियल केस स्टडी आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रहा हूं। ये जो एग्जाम्पल है ये 30 साल की एक महिला का एग्जाम्पल है जिन्होंने हाल ही मुझसे कंसल्ट किया था। मैंने जब उनसे पूछा कि भाई आपको क्या प्रॉब्लम रहती है, तो उन्होंने मुझे कुछ इस प्रकार बताया कि सर मेरी बॉडी के अंदर कुछ पैरानॉर्मल एक्टिविटीज होती है। तो पैरानॉर्मल एक्टिविटीज किस प्रकार की होती है? तो उन्होंने मुझे बताया कि मेरे बॉडी के अंदर जो गोस्ट है, जो भूत है, वो प्रवेश कर जाते हैं। जब भी मैं रात को सोती हूँ, जब मुझे रात को नींद आती तो कई बार ऐसे एक्सपीरियंसेस होते हैं। तो मैंने उनसे पूछा कि भाई आपको कैसे पता चलता है कि आपके शरीर के अंदर भूत है वो प्रवेश कर रहा है, उसकी क्या निशानी है, आपको किस प्रकार से ये पता चलता है कि भाई अब आपके शरीर के अंदर जो है वो भूत प्रवेश कर चुका है। तो उन्होंने मुझे बताया कि सर जब इस तरह का एक्सपीरियंस क्रिएट होता है, जब मैं रात को सो रही होती हूँ, जब मुझे पता चलता है कि हाँ अब मेरे बॉडी के अंदर भूत प्रवेश कर चुका है, सर मुझे उस समय बहुत ज़्यादा डर लगता है, मुझे बहुत ज़्यादा घुटन महसूस होती है और मेरी बॉडी के ऊपर मेरा जो कंट्रोल है वो खत्म हो जाता है। मैं मेरा हाथ उठाना चाहती हूँ, मेरा हाथ नहीं उठ पाता। मैं मेरे पाँव को उठाना चाहती हूँ, मैं मेरे पाँव को नहीं उठा पाती। मुझे ऐसे फील होता है जैसे मेरे शरीर पर किसी ने वजन रख दिया है, कोई मेरे शरीर पे बैठ गया है, कोई मेरे सीने पे बैठ गया है। और सर बहुत ज्यादा डर लगता है, बहुत ज्यादा घुटन होती है, बहुत ज्यादा घबराहट होती है। और इस कारण मुझे बहुत बार सोने से भी डर लगता है कि अगर मैं नींद में जाऊंगी, अगर मैं सोऊंगी तो फिर से मेरे अंदर भूत एंटर हो जाएगा और मेरे साथ में इस तरह की घटना घटित होगी। दोस्तों ये जो एक्सपीरियंस है, इस एक्सपीरियंस को स्लीप पैरालिसिस बोलते हैं। इस एक्सपीरियंस को क्या बोलते हैं? स्लीप पैरालिसिस एक्सपीरियंस बोलते हैं। अच्छा, ये स्लीप पैरालिसिस एक्सपीरियंस क्या होता है, समझिएगा इस चीज को बहुत अच्छे से। हमारा जो बॉडी और हमारा जो माइंड है वो एक दूसरे के साथ में एसोसिएटेड है। हमारा जो बॉडी और हमारा माइंड है वो एक दूसरे के साथ में जुड़ा हुआ है। हमारे माइंड के जितने भी फंक्शंस हैं वो हमारी बॉडी के थ्रू एग्जीक्यूट होते हैं। मुझे बोलना है तो उसके लिए मेरी जीभ है वो काम करती है, मुझे चलना है तो उसके लिए मेरे पांव काम करते हैं, मुझे कुछ एक्सप्लेन करना है तो मेरे हाथ काम करते हैं। तो मेरे माइंड के जितने भी फंक्शंस हैं उन सारे के सारे फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए मुझे किसकी आवश्यकता है? शरीर की आवश्यकता है। तो मैं सुबह से लेकर शाम तक मेरे माइंड के जितने भी फंक्शंस हैं उन सारे फंक्शंस को एग्जीक्यूट करने के लिए मेरी बॉडी को यूज करता हूं। और जब रात होती है तो जैसे ही रात होती है तो मेरा माइंड भी रिलैक्स होता है और मेरी बॉडी भी रिलैक्स होती है। ये हम सबके साथ में एक सामान्य सी प्रक्रिया जो सबके साथ में होती है। जब आप रात को सोते हो तो आपका माइंड भी रिलैक्स होता है, आपका दिमाग भी रिलैक्स होता है और आपकी बॉडी भी रिलैक्स होती है।
आपकी बॉडी का हर एक ऑर्गन रिलैक्स होता है, आपकी आंखें भी रिलैक्स होती है। जो पूरे दिन की जो आंखों के अंदर जो फिजिकल टेंशन क्रिएट होती है, फिजिकल जो स्ट्रेस क्रिएट होता है एक्टिविटीज के कारण, आपकी आईज भी रिलैक्स होती है। आपके कान जो हियरिंग की वजह से जो फिजिकल स्ट्रेस क्रिएट होता है उसमें आपके कान भी रिलैक्स करते हैं, आपकी जीभ भी रिलैक्स करती है, आपके फेफड़े भी रिलैक्स करते हैं, आपका हार्ट भी रिलैक्स करता है, आपका लिवर भी रिलैक्स करता है, आपका पेट भी रिलैक्स करता है, आपकी बॉडी के जितने भी ऑर्गन्स है, आपके हाथ, आपके पांव, आपकी बॉडी की जितनी भी सेल्स है, वो सारी की सारी सेल्स नाइट टाइम के अंदर क्या करती है, रिलैक्स करती है। अच्छा, ये रिलैक्सेशन क्यों जरूरी है? ताकि पूरे दिन जितने भी हम काम करते हैं, जितनी भी हम एक्टिविटीज करते हैं, उन सारी की सारी एक्टिविटीज के लिए हमारे अंदर क्या आ जाए, एनर्जी आ जाए, एनर्जी रिस्टोरेशन हो जाए। और जो भी पूरे दिन की एक्टिविटीज के कारण कचरा जो पैदा हुआ है, जो फ्री रेडिकल्स पैदा हुए हैं, उन सारे के सारे फ्री रेडिकल्स को क्या कर दिया जाए, साफ कर दिया जाए, हटा दिया जाए, और सुबह आपकी बॉडी वापस से क्या हो, तरोताजा हो। अब ये तो है एक सामान्य सी प्रक्रिया, लेकिन जब हम स्ट्रेस में होते हैं, जब हम एंजाइटी के दौर में चल रहे होते हैं, मतलब हमारे दिमाग में कोई इमेजिनरी कोई प्रॉब्लम होती है, किसी वजह से हमारा जो दिमाग है वो रुका हुआ होता है किसी चीज के अंदर, कोई बात हमारे दिमाग के अंदर रुकी हुई होती है जिसके कारण हम अंदर ही अंदर घुट रहे होते हैं, हमारा दिमाग लगातार चल रहा होता है। तो जो नाइट का जो एक्सपीरियंस होता है, रात्रि का जो एक्सपीरियंस होता है, उसके अंदर क्या होता है कि हम जब सोते हैं तो हमारा पूरा का पूरा बॉडी भी क्या होता है, सोता है, लेकिन हमारा जो दिमाग है वो सो नहीं पाता। जो हमारा सबकॉन्शियस माइंड है वो कंटिन्यूअसली चल रहा होता है। अच्छा, जब आपका सबकॉन्शियस माइंड कंटिन्यूअसली चल रहा होता है तो माइंड चल रहा है तो बॉडी भी आपकी रिलैक्स नहीं हो पाती और धीरे धीरे आपकी बॉडी के अंदर स्ट्रेस का लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो इस स्ट्रेस के लेवल को कम करने के लिए जो माइंड और बॉडी का जो एसोसिएशन है, वो एसोसिएशन क्या हो जाता है, थोड़े से टाइम के लिए, टेम्पररी टाइम के लिए क्या हो जाता है, डिसोसिएट हो जाता है। इसको हमारी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म बोलते हैं। जैसे हमारे कंट्री का एक डिफेंस सिस्टम होता है, हर एक जगह का एक डिफेंस सिस्टम होता है, उसी तरह से हमारी बॉडी को एक्सट्रीम स्ट्रेस से बचाने का एक डिफेंस सिस्टम है कि थोड़े समय के लिए जो माइंड और बॉडी है वो आपस में क्या हो जाते हैं, डिसोशिएट हो जाते हैं। मतलब माइंड का जो एक्टिव कंट्रोल है हमारी बॉडी के ऊपर, वो जो एक्टिव कंट्रोल है वो थोड़ा कम हो जाता है। और जैसे ही वो एक्टिव कंट्रोल कम होता है, मतलब जब हम दिमाग के अंदर सोचते हैं कि मैं मेरा हाथ उठाऊं, तो एक्टिव कंट्रोल जब आपका खत्म हो गया तो उस समय आप अपने हाथ को उठा नहीं पाते। आप चलना चाह रहे हैं तो आप चल नहीं पाते, आप कुछ बोलना चाह रहे हैं तो आप बोल नहीं पाते। क्यों? क्योंकि हमारे माइंड और हमारी बॉडी के बीच में जो एक्टिव एसोसिएशन था वो एक्टिव एसोसिएशन क्या हो गया, डिसोसिएट हो गया। और जैसे ही डिसोसिएट हो गया, ये जो डिसोसिएशन क्यों हो रहा है, ये एक प्रकार का डिफेंस है ताकि हमारी बॉडी की जो फिजिकल जो स्ट्रेस है, जितने भी फ्री रेडिकल्स क्रिएट हो रहे हैं, उन सारे सारे फ्री रेडिकल्स को क्या किया जा सके, साफ किया जा सके, बॉडी को क्या किया जा सके, वापस से एनर्जी से चार्ज किया जा सके, ताकि वो पूरे दिन फिर से जो नया जो प्रॉब्लम सामने आ रही है, जो चुनौतियां सामने आ रही है, उन चुनौतियों के अकॉर्डिंग आपका शरीर वापस से क्या कर सके, काम कर सके, आपकी बॉडी की प्रोडक्टिविटी बढ़े। तो इसके लिए ये क्या होता है, एक प्रकार का डिसोसिएशन होता है। और ये जो डिसोसिएशन है ये एक प्रकार की क्या है, डिफेंस मैकेनिज्म है। ये कोई खराब चीज नहीं है। जब भी हम स्ट्रेस में चल रहे होते हैं, एंजाइटी में चल रहे होते हैं, डिप्रेशन में चल रहे होते हैं, या दिमाग के अंदर किसी भी प्रकार का कोई लोड बना हुआ होता है, या आपका सबकॉन्शियस माइंड काम कर रहा है, ओवर थिंकिंग चल रही होती है, तो उस दरमियान आपका बाकी शरीर है वो रिलैक्सेशन में चला जाए। इसीलिए माइंड और बॉडी के बीच में जो डिसोसिएशन होता है, उसी डिसोसिएशन के कारण क्या क्रिएट होती है, स्लीप पैरालिसिस क्रिएट होता है। और बहुत सारे लोग इस स्लीप पैरालिसिस को एक गलत आइडेंटिफिकेशन दे देते हैं, जो आइडेंटिफिकेशन कौन सा है, भूत वाला है, जो प्रेत वाला है। अक्सर इस तरह का एक कॉमन एक्सपीरियंस होता है लोगों को, और वो इसी एक्सपीरियंस को क्या नाम दे देते हैं, भूत वाला नाम दे देते हैं। हालांकि भूत का मतलब भी एक डर ही होता है। और अगर इस तरह का एक्सपीरियंस क्रिएट हो रहा है हमारी बॉडी के अंदर, जिसके अंदर हम हमारे हाथ को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, हम हमारे पांव को कंट्रोल नहीं कर पा रहे, हम हमारे बॉडी के ऊपर जो एक्टिव कंट्रोल है उसको खोए जा रहे हैं, तो ये काफी पैनिक एक्सपीरियंस हो जाता है अगर हम इसको समझ नहीं पाते कि ये कोई खराब एक्सपीरियंस नहीं है, it's a normal experience. हमारी बॉडी जो है वो रिचार्ज होने के लिए इस तरह की डिफेंस मैकेनिज्म यूज करती है। और जब आपकी बॉडी वापस से रिचार्ज हो जाती है तो आप पूरे दिन से वापस तैयार हो जाते हो किस चीज से लड़ने के लिए, पूरे दिन के जितने भी चैलेंजेस है, जितनी भी चुनौतियां हैं। तो जो ये महिला थी, इनसे जब मैंने पूरा डिटेल इंटरव्यू किया तब इन्होंने बताया कि वो किसी अपनी फैमिली प्रॉब्लम को लेकर कॉन्फ्लिक्ट में चल रही है, काफी टाइम से कॉन्फ्लिक्ट में चल रही है, और उस कॉन्फ्लिक्ट की वजह से उनका जो माइंड है वो रिलैक्स नहीं हो पाता, पूरे दिन थकावट सी महसूस होती रहती है, पूरे दिन एक अजीब सी बेचैनी से महसूस होती रहती है, और रात को भी जब सोते हैं तो स्लीप की क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं है, सुबह जब उठते हैं तो पूरे दिन थकावट सी महसूस होती है। और ये जो भूत वाला जो एक्सपीरियंस है ये तो और ज्यादा डरा देता है। तो जब मैंने उनको प्रॉपरली एक्सप्लेन किया कि ये भूत का एक्सपीरियंस नहीं है, बेसिकली क्या है, हमारे बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है ताकि हम अपने आप को रिलैक्स कर सकें। ठीक है भाई, माइंड जो है वो ज्यादा काम कर रहा है, एक बार माइंड को थोड़ा साइड में कर दो, बाकी के पार्ट को तो रिलैक्स कर दो ना, तो आपका बाकी का बॉडी पूरा रिलैक्स हो जाता है, आप शांति अनुभव करते हो, ताकि आपका रिलैक्सेशन बढ़े, बॉडी का रिचार्ज बढ़े। तो दोस्तों ये जो एक्सपीरियंस है इसको क्या बोलते हैं अपन, स्लीप पैरालिसिस बोलते हैं। अगर आपके साथ में भी इस तरह के एक्सपीरियंसेस होते हैं, नाइट टाइम के अंदर इस तरह का एक्सपीरियंस होता है, तो अपने आप को बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करिए, कि ये जो एक्सपीरियंस है ये स्लीप पैरालिसिस है। एंजाइटी, स्ट्रेस के अंदर अक्सर इस तरह का एक्सपीरियंस होता है जब आप किसी भी चीज को लेकर ओवर थिंक चल रहे हैं। मान लीजिए कि कोई स्टूडेंट है, वो अपनी पढ़ाई को लेकर थोड़ा बहुत ओवर थिंक कर रहा है, कोई बिजनेसमैन है वो अपने बिजनेस को लेकर ओवर थिंक कर रहा है, कोई व्यक्ति अपनी बॉडी, अपने हेल्थ को लेकर ओवर थिंक कर रहा है, या कोई किसी भी वजह से ओवर थिंक कर रहा है, तो उसके अंदर इस तरह का एक्सपीरियंस होना एक कॉमन सी बात है। तो इसके साइंटिफिक प्रोसेस को बहुत अच्छे से समझिए, इस डिफेंस मैकेनिज्म को बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड करिए कि ये जो स्लीप पैरालिसिस है ये भूत नहीं है, ये हमारी बॉडी का एक डिफेंस मैकेनिज्म है। तो दोस्तों, हमारी बॉडी के इस प्रकार के डिफेंसेस को और अच्छे से अंडरस्टैंड करने के लिए और अच्छे से समझने के लिए हमारे माइंड की जो इफेक्टिविटी है, उस हमारे माइंड की जो कार्य प्रणाली है उसको और अच्छे से समझने के लिए हम लोगों ने एक CBT का कोर्स लॉन्च किया, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। इस CBT के कोर्स के अंदर आप अपने माइंड को बहुत अच्छे से एक्सप्लोर कर सकते हो, उसको बहुत अच्छे से अंडरस्टैंड कर सकते हो, उसकी जो पोटेंशियल्स है उनको बहुत अच्छे से अपने अंदर महसूस कर सकते हो। इसका प्रॉपर जो लर्निंग है, स्टेप बाय स्टेप लर्निंग, ये सारा का सारा आप अपने अंदर इंस्टॉल कर सकते हो और अपने आप को हर प्रकार की साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम से दूर कर सकते हो, अपनी पोटेंशियल को और ज्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो। और दोस्तों, अगर आप अपनी फिजिकल जो स्ट्रेस है, जिसके अंदर ये जो फ्री रेडिकल्स बहुत ज्यादा क्रिएट होते हैं, आपके माइंड में क्रिएट होते हैं, इनको रिमूव करने के लिए, इनको हटाने के लिए भी हमने एक नेचुरल प्रोडक्ट लॉन्च किया है, जिसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, Mind tonic, जो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर है, जो हमारे माइंड के और हमारी पूरी बॉडी को क्या करता है, डिटॉक्सिफाई करता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइएगा। और अब तक यदि आपने मेरे यूट्यूब चैनल DrKtv को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज उसे सब्सक्राइब करें, ताकि मेरे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।